वीडियो में हम पढ़ेंगे अमेरिका की सीनेट। अमेरिका की सीनेट में सबसे पहले देखेंगे इसकी भूमिका, उसके बाद में इसकी सामान्य बातें, उसके बाद में फिलिबस्टर और सबसे लास्ट में देखेंगे सीनेट के कार्य एवं शक्तियाँ। तो सबसे पहले देखते हैं सीनेट की भूमिका। अमेरिकी कांग्रेस के दो सदन हैं, प्रथम सदन प्रतिनिधि सभा तथा दूसरा सदन सीनेट। जैसे भारत की संसद है उसके दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। ऐसे ही अमेरिका की कांग्रेस के दो सदन होते हैं, प्रथम सदन है प्रतिनिधि सभा तथा दूसरा सदन है सीनेट। सीनेट में सभी इकाइयों को समान प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है। इकाइयों का मतलब होता है राज्य। तो अमेरिका के जो राज्य होते हैं उनको सीनेट में समान प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया है, यानी कि प्रत्येक राज्य अपने यहाँ से समान संख्या में सीनेट के लिए सदस्य चुनकर भेजता है। प्रत्येक इकाई के द्वारा इसमें अपने दो प्रतिनिधि भेजे जाते हैं। वर्तमान में अमेरिका में 50 राज्य हैं और सीनेट की सदस्य संख्या 100 है, यानी कि प्रत्येक राज्य से दो सदस्य चुने जाते हैं और कुल राज्य हैं 50, तो सीनेट की सदस्य संख्या कितनी हो जाएगी? 50 गुना दो बराबर 100। अब देखते हैं इसका सामान्य पहलू। सामान्य पहलू में सबसे पहले है सदस्यों का चुनाव। सीनेट के सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। अब दूसरा है सीनेट का कार्यकाल। सीनेट एक स्थायी सदन है, इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है, यानी कि सीनेट एक कैसा सदन है? स्थायी सदन है, इसका कोई कार्यकाल नहीं होता, बल्कि इसके सदस्यों का कार्यकाल होता है और कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष। प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य अवकाश ग्रहण कर लेते हैं। अब देखते हैं गणपूर्ति, सीनेट की गणपूर्ति। सीनेट की बैठकों के लिए कुल सदस्यों के बहुमत की उपस्थिति आवश्यक होती है। गणपूर्ति का मतलब होता है कि सदन की वह कम से कम सदस्य संख्या जो उसकी बैठकों के लिए आवश्यक होती है। तो सीनेट की गणपूर्ति होती है इक्यावन, यानी कि कुल सदस्य संख्या होती है सौ और उसका बहुमत कितना होता है? इक्यावन, यानी कि सीनेट की बैठकों के लिए या कार्य संचालन के लिए कम से कम इक्यावन सदस्यों की उपस्थिति आवश्यक है। अब देखते हैं सीनेट का सभापति। अमेरिका का उपराष्ट्रपति सीनेट का पदेन सभापति होता है। वह सीनेट का सदस्य नहीं होता है, और न ही मतदान में भाग लेता है। वह मतदान में तब तक भाग नहीं लेता है जब तक किसी प्रस्ताव पर पक्ष और विपक्ष के मत बराबर न हो जाएँ। यानी कि किसी प्रस्ताव पर जब पक्ष और विपक्ष के मत बराबर हो जाते हैं तो उपराष्ट्रपति निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है, लेकिन सामान्य परिस्थितियों में वह मतदान नहीं करता है क्योंकि वह सीनेट का सदस्य नहीं होता है। अब देखते हैं फिलिबस्टर या फिलिबस्टरिंग। फिलिबस्टर क्या होता है? फिलिबस्टर का मतलब होता है टाइम खराब करने के लिए, समय खराब करने के लिए बकवास करना। तो अब देखते हैं कि फिलिबस्टर क्या होता है वास्तव में। सीनेट के सदस्यों को मनचाहे समय तक बोलने की स्वतंत्रता प्राप्त है। कई बार देखा गया है कि सीनेट के सदस्य सरकारी कार्य में रुकावट डालने के लिए लंबे समय तक बोलते रहते हैं या वाद विवाद करते रहते हैं। सदन के कामकाज में रुकावट डालने की दृष्टि से अनावश्यक रूप से किए जा रहे इस वाद विवाद को ही फिलिबस्टर कहा जाता है। अब देखते हैं सीनेट के कार्य एवं शक्तियाँ। तो सबसे पहला कार्य है कानून निर्माण संबंधी शक्तियाँ। देखो, विश्व का कोई भी सदन हो, किसी भी व्यवस्थापिका का सदन हो, प्रत्येक सदन का सबसे पहला कार्य होता है कानूनों का निर्माण करना। तो ऐसे ही अमेरिकी कांग्रेस की जो सीनेट है उसका सबसे पहला कार्य है कानूनों का निर्माण करना। सीनेट अमेरिकी कांग्रेस का दूसरा सदन है। वर्तमान समय में लोकतांत्रिक देशों में व्यवस्थापिका के दूसरे सदन को कानून निर्माण में कमजोर स्थिति ही प्राप्त होती है, लेकिन अमेरिकी सीनेट के संबंध में ऐसी स्थिति नहीं है। यानी कि जो विश्व की अधिकांश व्यवस्थापिकाएँ होती हैं उनका जो दूसरा सदन होता है उसको कानून निर्माण के क्षेत्र में कम शक्तियाँ प्राप्त होती हैं, लेकिन अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका में सीनेट को बहुत ज़्यादा शक्तियाँ प्राप्त हैं, इसलिए अमेरिका के सीनेट को विश्व का सबसे शक्तिशाली दूसरा सदन कहा जाता है। साधारण विधेयकों के संबंध में सीनेट को प्रतिनिधि सभा के समान शक्तियाँ प्राप्त हैं। साधारण विधेयक दोनों सदनों में से किसी भी सदन में पहले पेश किए जा सकते हैं और वे तब तक पारित नहीं समझे जाते जब तक दोनों सदन उन्हें पारित न कर दें। यानी कि जो साधारण विधेयक होते हैं वे कांग्रेस के किसी भी सदन में पहले प्रस्तुत किए जा सकते हैं। वो प्रतिनिधि सदन में भी पहले प्रस्तुत किए जा सकते हैं और सीनेट में भी पहले प्रस्तुत किए जा सकते हैं, और दोनों ही सदनों से साधारण विधेयकों का पारित होना आवश्यक होता है। यानी कि साधारण विधेयकों के संबंध में सीनेट और प्रतिनिधि सभा दोनों को समान शक्तियां प्राप्त हैं।
संवैधानिक विधेयकों के संबंध में भी दोनों सदनों की स्थिति समान है, यानी कि संवैधानिक विधेयक भी पहले प्रतिनिधि सभा में या फिर सीनेट में प्रस्तुत किए जा सकते हैं और दोनों ही सदनों से पारित होने आवश्यक होते हैं। वित्तीय विधेयक केवल सबसे पहले प्रतिनिधि सभा में ही पेश किए जा सकते हैं, लेकिन वित्तीय विधेयक भी दोनों सदनों से पारित होना आवश्यक है। यानी कि जो वित्तीय विधेयक होते हैं उनके संबंध में प्रतिनिधि सभा को सीनेट की बजाय थोड़ी सी ज़्यादा शक्ति प्राप्त है, और वो भी केवल यही प्राप्त है कि वित्तीय विधेयक सबसे पहले प्रतिनिधि सभा में ही प्रस्तुत किए जाते हैं, उसके बाद कहाँ जाते हैं, सीनेट में जाते हैं। लेकिन वित्तीय विधेयक भी दोनों सदनों से पारित होने आवश्यक हैं। तो ये हो गया सीनेट का पहला कार्य, कानून निर्माण संबंधी शक्तियाँ। अब दूसरा है कार्यपालिका संबंधी शक्तियाँ। कार्यपालिका का मतलब होता है अमेरिका का राष्ट्रपति, यानी कि सीनेट राष्ट्रपति पर किस प्रकार नियंत्रण रखती है। तो सबसे पहले देखते हैं कार्यपालिका संबंधी शक्तियों में कि कार्यपालिका क्षेत्र में सीनेट की शक्तियाँ प्रतिनिधि सभा की तुलना में बहुत अधिक हैं। कार्यपालिका क्षेत्र में सीनेट की प्रमुख तीन शक्तियाँ हैं और वे तीन शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं वो देखते हैं। तो सीनेट की सबसे पहली कार्यपालिका शक्ति है, इस संबंध में सीनेट की प्रथम शक्ति नियुक्तियों के पुष्टिकरण से संबंधित है। राष्ट्रपति द्वारा की गई नियुक्तियाँ तभी वैध मानी जाती हैं जब सीनेट के द्वारा अपने साधारण बहुमत से उन्हें स्वीकृति प्रदान कर दी जाए। राष्ट्रपति दो प्रकार की नियुक्तियाँ करता है। प्रथम वे नियुक्तियाँ जो सारे राष्ट्र से संबंधित होती हैं तथा दूसरी वे नियुक्तियाँ जो राज्यों से संबंधित होती हैं। तो सीनेट की प्रथम कार्यपालिका शक्ति है जो राष्ट्रपति नियुक्तियाँ करता है उनकी पुष्टि फिर सीनेट के द्वारा की जाती है। यदि सीनेट राष्ट्रपति द्वारा की गई नियुक्तियों की पुष्टि नहीं करती है तो वे नियुक्तियाँ वैध नहीं मानी जाती हैं, अवैध मानी जाती हैं। राज्यों से संबंधित नियुक्तियाँ करते समय राष्ट्रपति संबंधित राज्य के वरिष्ठ सीनेटर से परामर्श करता है, इसे सीनेटीय शिष्टाचार कहा जाता है। अब कार्यपालिका के क्षेत्र में दूसरी शक्ति है। कार्यपालिका क्षेत्र में सीनेट की दूसरी शक्ति संधियों के विषय में है। राष्ट्रपति द्वारा विदेशों के साथ की गई संधियाँ उस समय तक लागू नहीं होती जब तक सीनेट उन्हें दो तिहाई बहुमत से स्वीकार न कर ले। इनकी राष्ट्रपति विदेशों के साथ संधियाँ कर सकता है, लेकिन वे संधियाँ तभी लागू होती हैं जब सीनेट उन संधियों को अपने दो तिहाई बहुमत से स्वीकार कर लेती हैं।
अब देखते हैं तीसरी। सीनेट की तीसरी कार्यपालिका शक्ति युद्ध की घोषणा से संबंधित है। युद्ध की घोषणा कांग्रेस द्वारा ही की जा सकती है। सीनेट इस शक्ति का प्रयोग प्रतिनिधि सभा के साथ मिलकर करती है। यानी कि सीनेट की तीसरी कार्यपालिका संबंधी शक्ति है युद्ध की घोषणा करना, लेकिन इस मामले में प्रतिनिधि सभा और सीनेट दोनों की शक्तियां बराबर हैं। अब देखते हैं सीनेट की तीसरी शक्ति। तीसरी है अन्वेषण या जांच करने की शक्ति। सीनेट को एक अन्य महत्वपूर्ण शक्ति जांच के संबंध में प्राप्त है। सीनेट ने अपनी इस शक्ति के आधार पर अनेक बार प्रशासनिक विभागों के कार्यों की व्यापक जांच की है। सीनेट की इस शक्ति का नकारात्मक पक्ष यह है कि इसका दुरुपयोग भी किया जा सकता है। यानी कि यदि राष्ट्रपति किसी दूसरे राजनीतिक दल का है और सीनेट में किसी दूसरे राजनीतिक दल का बहुमत है तो सीनेट अपनी जांच करने की शक्ति का गलत इस्तेमाल भी कर सकती है, दुरुपयोग भी कर सकती है। अब देखते हैं सीनेट की चौथी शक्ति। चौथी है न्यायिक शक्तियाँ। सीनेट को न्यायिक शक्तियाँ भी प्राप्त हैं, जिनमें सबसे प्रमुख महाअभियोग की जांच का अधिकार है। प्रतिनिधि सभा में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति तथा न्यायाधीशों पर महाभियोग लगाया जा सकता है। महाभियोग की सुनवाई तथा निर्णय सीनेट में होता है। महाअभियोग की सुनवाई के समय सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश सीनेट की अध्यक्षता करता है। अपराध सिद्धि के लिए दो तिहाई बहुमत की आवश्यकता होती है। तो सीनेट की चौथी शक्ति थी न्यायिक शक्ति, यानी कि सीनेट राष्ट्रपति या फिर जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं उन पर प्रतिनिधि सभा में जो महाभियोग लगाया जाता है उनका निर्णय सीनेट के द्वारा ही किया जाता है। अब देखते हैं सीनेट की पांचवी शक्ति। पांचवी है अन्य शक्तियां। सीनेट को कुछ अन्य शक्तियां भी प्राप्त हैं। वह राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में किए गए मतदान की गणना करती है। विशेष दशाओं में वह उपराष्ट्रपति का निर्वाचन भी करती है। यदि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी उम्मीदवार को पूर्ण संख्या का बहुमत प्राप्त न हो तो सीनेट सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाले प्रथम दो उम्मीदवारों में से किसी एक को उपराष्ट्रपति निर्वाचित कर सकती है। इसके अलावा सीनेट की एक शक्ति यह भी होती है कि सीनेट अपने सदस्यों की योग्यताओं के संबंध में निर्णय करती है। तो ये हो गई अमेरिका की सीनेट।